जी फाइफ पर पूरा एपिसोड फ्री में देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करें वेरी यामी क्या चाया का रहती हो तुम वही चाह तुम रहते हैं इंडिया में तुम्हें क्या लगता है चाहिना में सब लोग जानते है कि गुचिया क्या है जादा ओवर्याक करने के जुरूद नहीं है अरे मैं का ओवर्याक कर रहा हूं रिष्णा मैं से बात कर रहा था तो जिस चिल तुम्हारे साथ हम नॉमल बात नहीं कर सकते हैं इस इंपॉसिबल और कभी ट्राइबी मत करने हैं ओकी इसना प्रीज बैट जाब वैसी पुरा काफिया में गूर गूर के देख और तुम बीती बाते कब तक अपने दिल से लगा के बैठो इसे लाइफ में आगे कैसे बढ़ोगी जिस्ट मूव ओन प्लीज विहान तुम्हारे साथ यह से पॉसिबल नहीं है तुम उन लोगों मेंसे हो जो लाइफ में एक सबक बन जाते हैं जो भुलाई नहीं भोलते लाइफ है कड़ोर और कड़वा सबक रचना में यहां यह उसका अपना उपिनिन है वेदर यू लाइक टॉर नॉट आप पेशिंट की माँ हैं जी जी डाइट साब आपकी बेटी ठीक है खत्रे की कोई बात नहीं मामूली सा बर्न है वो कुछ दिन में ठीक हो जाए मेरा ख्याल है कि आज राद तक उसे आप ले जा सकते हैं डाक्टर साब क्या हम अपनी बेटी से मिल सकते हैं नहीं हाँ वो बार-बार किसी मैंग से मिलने के लिए कह रही है यह मैंग कौन है जी डाक्टर साब मैं हूं माया का बोली आप भी सकते हैं अब कैसे हो चार अभी विदर दो रहा है क्या थोड़ा थोड़ा लेकिन आप तो ठीक है ना हाँ हम मैं मैं बिल्कु ठीक हूं मुझे क्या हुआ है अगर आपको कुछ हो जाता तो हमें बचाने के लिए कैसे अब आप में खूद पड़े मायंग जी हम आपका है इसान काप भी नहीं भूल भाएंग अरे नहीं नहीं तुम बैठे रहो आराम करो मायंग जी भाज आपने हमारी आखे खोल दी अकर हम दोनों ऐसे ही एक दुसरे की रक्षा करें कैर करें तो हमारी शादी बच सकती है ना मायंग जी हम मानते हैं कि हमसे गलती हुई लेकिन कहीं ना कहीं गलती आपकी भी थी यह ओडर लाने में इतना ताइम क्यों लग रहा है कुंजिन तुमने घर पे फोन नहीं किया बहुत देर हो गई है नहीं घर पे रहा देख रही हो गई हाँ बस एक वर्ट करते है हलो है प्वाजी अवशीजी है क्या मुझे उंसे जरूरी बात करनी थी क्या यह आप क्या कहरी है प्वाजी अच्छा अच्छा हम लोग आप है रस्णा चलो में चलना होगा क्यों त्यूंट क्या हुआ हुआ है एक सेगें एक सिगेंग क्या हूँ अब प्रॉब्म क्या है सब ठीक है न वह अच्छी चारू का एक्सिट हो गया है अग्टर सब करें अ जी गुट्र सब आ रहे हैं गुट्टर सब सुनाए के यहां बंड केस है हाँ एक किस आया है लेकिन वो माइनर बंड का केस है उसे हम जल्दे ही डिस्चार्ट भी करने हैं लेकिन हम पेशन से मिलना चाहें है एक्सिट है यह उन्हें किसी पर शक है लेकी का तो करनी पड़े ही लेकिन मानिये इसर पेखाता था यह सब क्या हो रहा है बिना कुछ की बिना किसी गलत मिचसद के एक दम से सब कुछ बिकड़ गया गल्ती के बाद कल्ती हुदे जली जा रही है और और कुछल तो तुमके साथ नहीं जब मुझे तुम्हारी सबसे ज्यादा ज़रूरत है तो तुम खाया भो मुझे एक साथी एक दूस की ज़रूरत है जो मेरे दर्द दूर कर सके आपके चाब पुंचे प्लीज कम बाग जे करिये इंस्पेक्टर साथ मैं हुमायंकर रहा हुआ हुआ हु कटल करने की कोशिश अपनी पत्नी से दहज वसूली के इल्जाम में आपको गिरफतार किया जाता है दहेज वसूली के इल्जाम में नहीं इस्पेक्टर साथ आपको जो कहना है कोट में कहना चलो अभी मिले लेकिन इस्पेक्टर साथ आपको को गलत पही हुई है कि हमारे बच्चे ने से कुछ भी नहीं किया है वह बिल्कुल बेक असूर है ओ यह बेक असूर हो तो फिर किस ने किया यह सब कुछ कहीं यह किया धराया आपका दो नहीं है देखिए इस पर कि हम आपके काम में कोई रुकावट नहीं डालना चाहिए आप जो भी ठीक समझते कीजिए बस हम आपको सिर्फ इतना बताना चाहते हैं कि हम एक साधारन वद्धमवर्गी परिवार से बगवान का दिया हमारे पास सब कुछ है हमारा परिवार तहच के सख खिलाफ इंस्पेक्टर इसके बहु को जलाने का तो सवाल है पैदानी होता है हाँ इंस्पेक्टर कुछ ज्यादा नहीं कर दिया बिटा ये पुलिस का आणा बिटा हमें ये सब अच्छा नहीं लगा और अगर तेरे बापा को पता चल गया तो क्या ममी आप लोग मीना हत करते हैं हम से जाना आपको माहिंचे की घरवालों के लिए सिंपती हो रही है और हम कह रहें ये सब ह कि अपने घरवालों के ऐसी हालत में देखें माहिंचे डिवास केस बॉपस ले ले लेंगे और साप भी मर जाएगा और लाठी भी नहीं टूटे की अ लेकिन ममा अब हमारा केर चौपट मत कर देजगा आपको अपने अपनों भूल देगा और हम पापा को आपको ही सम्भा कि अपने अपने आपको समझते क्या हो इतना बड़ा जूट तुम्हारी प्रब्म मुझ से है ना तो मेरे घरवलों को बीचे मत गजीटो समझी आप परिशन को परिशान मत कीजिए बाहर जाएए नहीं नहीं नर्स हमें भी महेंग जी से बात करनी है किस जूट के बार में बोल रहे हैं महेंग जी आप हमने कोई जूट नहीं बोला हमने आप से किसी से कभी कोई जूट नहीं बोला हम बिल्कुल सच कह रहे है अज हम सब को सच पता कर ही रहेंगे आज हम किसी से नहीं ड़नने वाले पेकर साथ आज हम आपको सब कुछ साथ सर बताएंगे शादी के पहले दिन से इसमा में तहेज के लिए परेशान करते हैं पस करो चारू इन सब की शरापत का कितना लाजास पायदा उठाओगी जूट की भी एक हद होती है चारू बिटा जराट ठंडी देमाग से काम लो अम जानते हैं कि इसमे खुर्दूने से तुम बहुत परेशान है लेकिन इसका ये मतलब नहीं है बिटा कि तुम कुछ भी बोलोगी एक मिनट इंस्पेक्टर आप ऐसे सिर्फ चारू के एक स्टेट्मेंट पे मैं अंको अरेस्ट कैसे कर सकते हैं आप में बिना किसी सबूत के और नहीं तो क्या अगर हमने इंसे दहेज लिया है तो कहां रखा है देखें इस्पेक्टर अगर अगर आपको हमारे घर की तलाशी ले लिए तो ले लीजे हमें कोई अतराज नहीं है आई स्पेक्टर साथ ये रफ्तारी से पहले पूरी तहकीकात तो करिए गर्क परिवार के पूरे घर को छान मारो पूरे घर की तलाशी चाहिए मुझे उनकी बैंक अकाउंट की चलिए आप भी आईए Z5 पर पूरा एपिसोड फ्री में देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करें